हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? और आपके अपने चैनल में आप सबका स्वागत है। राम राम जी। नहाना धोना सारा हो गया, सूट पे मन जाइए क्योंकि एक जैसे सूट है ये, तो इस वजह से आप लोगों को बता दे रही हूँ। मैंने बनाई थी एक गुड़िया, जो ये वंशु ने आँखें ख़राब कर दी, मैंने वैसी रखी थी, ज़्यादा छेड़छाड़। तो ये देखो, मैंने मशीन चला रही थी, थोड़े एक दो कपड़े सिले, वो सारे हटा के रख रही हूँ, पूरे में फैला हुआ है ये देखो। और मैं वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ डेढ़ बजे से। खाना नहाना धोना सब हो गया, खाया मैंने कुछ नहीं है अभी। ये हटा, कुर्सी वहाँ पे कर दो, ये उठा के सारे रख देती हूँ। मैंने वीडियो स्टार्ट कर लेती हूँ, फिर नहीं हो पाती है मेरी वीडियो स्टार्ट, तो इस वजह से मशीन को उठा के रख दे रही हूँ। ये सारा सामान, ये किसकी है बुके?
मेरी है।
यहाँ पे मैं आ गई हूँ रसोई में। रसोई की लाइट ऑन की है, सारे बर्तन वर्तन धुले हुए रखे हैं। ये देखिए यहाँ पे दूध निकाला, दूध की मलाई मलाई निकाल के बच्चों को हॉर्लिक्स दे के बच्चों को दूध दे दूँगी। पता है क्या होता है, बच्चे आते हैं स्कूल पे, अब तो पैदल भी नहीं चलना होता। मैं बस यही कहती हूँ, मैं जब तक गरम गरम रोटियाँ सेका करूँ, अपनी कॉपी किताबें जगह पे रख दिया करो, वो सब अच्छा नहीं लगता। विद्या विद्या की हम केयर करेंगे तो वो हमारी केयर। तो पहले पता है, पहले तब भी बच्चे थोड़ी बहुत मदद कर देते थे, अब तो आएंगे जैसे कितने हर थके हारे हैं, मतलब चलना पड़ता, अब तो चलना भी नहीं पड़ता है, तब भी ऐसा होता है। तो यहाँ पे हॉर्लिक्स वगैरह दिया, मेरा दलिया रखा था वो मैंने दलिया खाया और अपने कामों में लग गई। थोड़ा वंशु का बैग फट गया था, थोड़ा क्या कुछ ज़्यादा ही तनी पूरी उखड़ गई थी, तो अभी तो एक दो दिन मतलब अभी थोड़े बहुत दिन में छुट्टी में स्कूल की हो जाए, पर अभी मंगा लेंगे, पर फटा हुआ टूटा हुआ बैग लेके जाए ये भी तो अच्छा नहीं लगता। तो मैंने कोशिश करके, हाथ की सिलाई तो रुकती नहीं आप लोगों को पता है, तो मैंने मशीन चला दी है थोड़ी ताकत से, थोड़ा सा बहुत सोच समझ के चलाई क्योंकि सुई पट सीधा टूट जाएगी, एक ही सुई थी। तो वंशु की मदद लेके वो उधर वैसे करती गई, तब मैंने सिलाई, फाइनली काम मेरा बन गया था। आ, काम ना बने तो थोड़ा सा वैसे लगता, बच्चा फटे और वैसे कप चीज़ें पहने तो अच्छा भी नहीं लगता, थोड़ी सी मेहनत लगे वो चलेगा। अच्छा, यहाँ पे मैंने शॉर्ट वीडियो बनाई थी, बच्चे गुड़िया देख रहे थे, तो ये नानी दादी की गुड़िया किस किस ने बनाई बताना। और इसके मैं बाल भी लगा दूंगी, काला धागा नहीं था तो इस वजह से रह गया था। कैसी लग रही है कमेंट में मुझे ज़रूर बताना। पता है आजकल हमारी वंशु क्या करती है, पूरे दिन कॉपी किताब लेके घूमती है पूरे दिन, फिर बोलती है मम्मी मुझे ये याद नहीं हो रहा, ये याद नहीं हो रहा। मैं बोलती हूँ एक घंटा दो, प्रॉपर दो, एकदम उसी पे माइंड रखो। अब ये पूरे दिन तुम पढ़ती रहती हो, थोड़ी देर एक लाइन पढ़ ली, टीवी देख ली, बाहर निकल गई, ऐसे कर ली, तो ऐसे थोड़ा होता है। तो मैंने इनको डांट के बिठाया, मैंने अब यहाँ से उठना नहीं है तुझे, यहीं पे बैठ के पढ़ लेना है।
पूरा लर्न करके तभी नहीं तो फिर रोती है, मम्मी याद ही नहीं हुआ, कैसे करूँ, कैसे नहीं? तो मैंने बोला चुपचाप से यहाँ पे बैठो और पूरा याद हो जाए तभी तुझे हटना है। तो फिर यहाँ पे बैठ गई थी, डांट के मैंने बिठा दिया था सोना को भी, सोना को ट्यूशन का होमवर्क करना था। तो मैं अपना काम कर रही थी, तब तक बिठाई जा रही और देखो सोना कैसे करी। बस कैमरा अगर लगा दिया तो कैमरे में देखती रहेंगी। मोबाइल तो मैंने कसम खा ली, ये तो करना नहीं है बिल्कुल भी। यहाँ पे मैंने वो क्या होता है, दूध फाड़ने का वो डाला थोड़ा सा फीगा क्या कहते हैं, दिमाग से निकल गया। और थोड़े से पराठे बना रहे हैं, पनीर के डेढ़ किलो दूध आता है तो आधी किलो के मैं घर पे ही इतने से पनीर के लिए क्या दुकान जाऊँ। तो बच्चों का मन था तो फिर मैंने एक्स्ट्रा पानी है जो निकाल दिया था, फिर अच्छा सा पानी डाल के इसको धो लिया। अब थोड़ी देर फ्रीज में रखने के बाद इसमें प्याज या डाल के अच्छे से पराठे करके बना देंगे। सोनू को अच्छे लगते तो इस वजह से ये देखिए मैंने अच्छा पानी डाल दिया, इसको नचुड़ने देने के थोड़ी देर फ्रीज में इसको रख देंगे। आप लोग भी करते होगे, मुझे पता है। इतने के मेरे तीन चार पराठे आराम से खूब अच्छे अच्छे से बन जाएँगे। तो ये देखिए आधा घंटा मैंने फ्रिज में रखा और हमारा पनीर है जो सेट हो गया। भुजिया भी बना सकते हैं। बच्चों के नए नए वो नए नए क्या थोड़े हेल्दी भी रहते हैं, अच्छे भी रहते हैं। बारीक प्याज काटा और उसमें प्याज डाल देंगे। थोड़ा सा जीरा, मिर्ची, धनिया, गरम मसाला, चाट मसाला डाल के इसको मिक्स कर लेंगे। नमक आपके ऊपर है जितना आपको डालना है। थोड़े करारे, ये पराठे ना थोड़े करारे नहीं अच्छे लगते, सॉफ्ट सॉफ्ट अच्छे लगते क्योंकि पनीर एकदम सॉफ्ट होता है ना। तो उस तरीके से गरम गरम बच्चों को मैंने ये खिलाए थे और थोड़ा एक जैसी रोटी के लिए बच्चों के पास हज़ार बहाने हैं कि ये कुछ नया करो, सबकी मम्मी अच्छा अच्छा देती हैं, आप अच्छा नहीं देती। सोना के और सोना के तो रोज़ की यही बहाने हैं। तो उसको मिक्स किया, ये देखिए पराठे बन के हमारे तैयार हैं। एक्स्ट्रा ऑयल है जो इसके ऊपर दूसरा पराठे में मैंने भरा है, उसके ऊपर इस तरीके से डाला और उसको पलट दूँगी। एक्स्ट्रा ऑयल है, इस वाले कच्चे वाले पराठे में आ जाएगा और हमारे पराठे तैयार। अभी देखना कितने फूले फूले बने हैं। अभी मैं इसको खोल के दिखाऊँ, ये देखिए। मैंने काफ़ी बड़े बड़े और वैसे बनाए। मैं वैसे भी छोटी रोटी नहीं बनाती, आप लोगों को ने देखा है जैसा है वैसा आप लोगों के सामने दिखता है। ये बच्चों को पराठे वराठे खा खू के मैं लग गई अपने काम में। यहाँ आ गई हूँ भिंडी छौंकने के लिए, भिंडी मैंने काट ली थी। पाँच छः दिन से क्या जब गए थे तब भी लाइट की प्रॉब्लम हो रही थी। इतनी नहीं जाती पर जाती है, जैसे चार बजे गई तो साढ़े पाँच बजे आई। यहाँ पे मैंने जीरा डाल के भिंडी छौंक ले रही हूँ। भिंडी मतलब ख़राब हो जाती तो मैंने बोला ठीक है भिंडी टमाटर वाली भिंडी बना लेते हैं। और अभी तो भिंडी ये सब जो पिछली बार मेरी बहुत सब्जियाँ ख़राब हो गई तो मुझे इस बार सब्ज़ी बिल्कुल भी ख़राब नहीं करनी। और इस बार वैसे भी मैंने कमी बनाई थी, यहाँ पे एक टमाटर ले लिया, उधर प्याज भुंज रहा है तब तक मैं टमाटर काट के फटाफट से इनको कर दूँगी। दस पंद्रह दिन से आलस बहुत ज़्यादा आ रहा है। और अच्छा हाँ मैंने मोटापे की वीडियो डाली थी तो कुछ कमेंट आए थे, आप फिट हो पर आपके नीचे का थोड़ा सा मोटा है। हाँ मेरी कमर थोड़ी भारी हमारे घर में सभी है तो मुझे इसमें कोई शर्म नहीं है, कोई वो नहीं है। मेरी कमर मतलब थोड़ी सी हैवी है, ज़्यादा आप खानदानी है तो क्या कर सकते हो, कुछ भी नहीं कर सकते, ऊपर से बनाई मेरी कमर थोड़ी भारी है और मेरा शरीर सारा फिट है, पर ठीक है अब क्या कर सकते हैं <laughs> कुछ करना भी चाहें तब भी नहीं कर सकते। अब इसमें मसाले डाल देंगे।
और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। मेरे चार पांच बर्तन थे, वो धो लिए थे और बाहर टहल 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 के मतलब लाइट आ रही थी, जा रही थी तो थोड़ी देर बाहर गपशप की, मस्ती मजाक किए। ऐसे टाइम कब बीत जाता पता नहीं चलता। वैसे भी तीन, साढ़े तीन बजे मैं लेट जाती हूँ, फिर तीन तीन बजे लेट जाती हूँ, चार, साढ़े चार बजे मैं उठ जाती हूँ। तो थोड़ा सा आराम मिल जाता है ना तो सही रहता है अच्छा भी लगता है। तो मसाले डाल दिए, भिंडी लंबी लंबी काटी। वंशु कह रही थी, मम्मी गोल गोल काटा करो। मुझे थोड़ी गोल पसंद नहीं है, आप लोग समझ रहे मुझे लंबी लंबी पसंद है। भिंडियों को ढक दिया है और थोड़ी देर ढक देंगे, ज़्यादा देर नहीं ढकें, फिर गीली गीली सी रह जाती है। वैसे भी इनमें बहुत ज़्यादा पानी छूटता है तो इस वजह से भिंडियों को बनने देते हैं। तब मैंने एक बढ़िया वाली अदरक की चाय बनाई, क्योंकि थोड़ा बनाया था जब दूध थोड़ा कम था तो फिर मैंने दूध लेके आ गई थी। फिर मैंने बोला चलो आधा आधा कप चाय बना लेते बढ़िया सी अदरक की। अपना घर है, अपना काम है, जब मर्जी करो जब मर्जी उठो। सब्जी बना रही थी और एक कप चाय बनाई है। टाइम हो गया, भिंडी अभी बनी नहीं है, बन रही है मेरी भिंडी
यम्मी यम्मी
मसाले वाली। बैक कैमरे बन जाएंगे तो बैक कैमरे से मैं दिखाऊंगी। तब तक हमारा देखो पंखा खराब, हाँ हाँ लग गई, पंखा खराब हो गया, ये लगे हुए हैं, ये देखो रात को धोखा दिया है और साढ़े आठ बजने जा रहे हैं।
खराब हो गया।
पता नहीं सही हो जाए, नहीं तो कूलर कूलर कितनी देर चलाएंगे, एक जगह फिर गैस बन जाती है। ऊपर से कपड़े वपड़े लेके आई, ये तय करने के लिए रखे हैं, ये देखो
कूलर से ज़्यादा पंखा अच्छा लगता है।
हाँ कपड़े तय करने के लिए रखे हैं। और ये पंखा सही से गद्दे पे ना गए।
एक तो वहाँ पर खड़े हैं बनाती व्यवस्था यार।
हाँ जगह नहीं है खड़े होने की। सोना दूर रहो,
मैं सबसे सबसे छोटी हूँ।
सब साफ कर दूंगी इसको, गंदा हो गया है ना, बुझ रहा है बार बार, पसीने में छप।
सोना।
और देखो हो जाए, कोशिश की है नहीं रात पूरी काली जाएगी। अभी दिखाती हूँ चलेगा यानी सब्जी ला दूँ तब तक। ऐसा क्यों कर रहे हो? करा फिर से चलाओ।
नहीं चल रहा।
हम्म, नहीं चल तो अभी पसीना में छप हो गए।
तौलिया दिए।
ऊपर से सीढ़ी लानी पड़ेगी। हाँ
ले आओ तो, तो काम रह जाओ।
अकेली चलो लाती हूँ। तो पंखा तो नहीं सही हुआ, पूरी रात काली हमारी इसी तरीके से निकल गई। कूलर चला लिया था, पर कूलर में आप लोग समझ सकते हो बाहर की मतलब गैस पास करने के लिए अच्छा खासा तब हो, एक जगह आ रही थी हवा, एक जगह नहीं आ रही थी। ठीक हुआ फिर बंद हुआ, ठीक हुआ फिर बंद हुआ, तो मतलब उठना बैठना इस तरीके से लगा रहा। तो ये हमारी भिंडी है। इसके बाद मॉर्निंग में मिलूंगी। मॉर्निंग में ये बच्चे स्कूल जा रहे थे, इन लोग यही छोड़ के आ गए थे, थोड़ा सा मेरा टाइम बच गया था। कभी कभार होता है ना कि चलो हो जाता तो उस तरीके से ये सोना बाय कर रही हैं और इन ये छोड़ आएँगे जब तक मैंने अपना घर का जो भी काम है वो समेट लेना। आँखों में ऐसे लग रहा है नींद आ रही है, नींद आ रही है, हो जाता है ना। नींद क्या, जब नींद पूरी नहीं होगी तो ऐसे तो लगेगा तो स्कूटी से छोड़ के आ रही, इनकी सामने वाले की भी लड़की जा रही, क्योंकि ना सड़कें बहुत ज़्यादा ख़राब है, ऐसे डर लगता है कहीं गिर ना जाए।
मेरा झाड़ू बिल्कुल टूट गया था क्योंकि मैंने दीपावली पे झाड़ू नहीं लिया था, सिर्फ़ सीख का झाड़ू लिया था, फूल वाला झाड़ू नहीं लिया था। तो मैं अभी जाके फूल वाला झाड़ू लेके आई और उसमें छोटे छोटे से वो चिपके होते हैं ना नारियल के, वो छुड़ा के लाई हूँ। पता नहीं जुकाम बार बार हो जाता तो वैसे तो बाहर से बड़े बाज़ार से लेके आए झाड़ू तो अच्छा मिल जाता है। फ़िलहाल मैं तो ये पास वाली दुकान से आंटी के से लेके आ गई हूँ। वैसे इसका इनका झाड़ू अच्छा रहता है आ, मतलब और देखते हैं साठ रुपए का झाड़ू दिया है। इसका ये छुड़ा दी हुई नारियल नारियल छोटा सा चिपका होता है ना फिर पूरे कमरे में गंदगी कम निकलती है इसके वो ज़्यादा निकलते तो फिर मुझे लाना पड़ा। वैसे मैं दीपावली को ही दोनों झाड़ू लेके आती हूँ जब था तो थोड़ी सी मैं भी आलस कर गई मैंने है तो फिर क्यों करो तो फिर ख़त्म हो गया था झाड़ू लगा तो थोड़ा सा था उसी से झाड़ू लगाई जा रही थी। फाइनली फिर मैंने झाड़ू ले लिया था शुक्रवार को तो ठीक भी था और ले लिया इसके ये आगे के थोड़े से हटा दिए और एक कर दिया। नया झाड़ू लो तो हमेशा ये चीज़ें करो, ये चीज़ हटा दो, ये चीज़ें थोड़ी सी हटा दो तो झाड़ू बहुत टाइम चलता है। मेरा एक झाड़ू एक साल भर साल चलता है और इसको अच्छे से वो कर लिया था। रोड पे डाल के इस तरीके से इसको मैंने रगड़ा था, इसमें से सारे वो नारियल के वो होते हैं वो हट गए हैं। तो चलो झाड़ू लगा के देखते हैं कैसा लगता है, कैसा क्या लगेगा। अच्छा है तो अच्छा ही लगेगा ना, और अच्छी अच्छी चीज़ें अच्छी रहती है। तो मैंने बोला आप लोगों को बताऊँ, महँगा तो नहीं है ना, और क्या आता है आपको ही पता है। सही है, ठीक है, देखते हैं। एक बार में मैंने डिसाइड कर लिया था, चलो तो ट्राई कर लेते हैं, आ जाओ।
और झाड़ू नया लाता है तो कौन ऐसे करता है मुझे ज़रूर बताना। और एक चीज़ बता दूँ, रात को मैं मोबाइल चला रही थी, कुछ चीज़ सभी को वो चीज़ पता है, पर मैं इन चीज़ों पे ना वीडियो बनाना चाहती हूँ ना कुछ, आप लोग जानते हो मैं बहुत नहीं अच्छे से वो करती हूँ, पर वो चीज़ मैंने देखी तो रात भर मुझे नींद नहीं है। रात को साढ़े ग्यारह बजे दीदी से चैट किया। पता है रिश्ते नाते सब दिखावे के हैं, जब भगवान की तरफ से आ जाती है ना तो सारे रिश्ते ख़त्म हो जाते हैं, ना बाप रहता ना भाई रहता ना पति रहता, कुछ नहीं रहता। मैं किसी का नाम किसी का कुछ नहीं लूँगी क्योंकि कोई को अभी कुछ पता नहीं, झूठ है या सच है मुझे नहीं पता, पर शायद आप मैं घुमा फिरा के बात कर रही हूँ, मैं डायरेक्ट नहीं बात करना चाहती, क्योंकि कभी-कभी जो चीज़ें शब्दों से वर्ड नहीं होते कहने के लिए, दिल इतना रोता है, तो वो चीज़ें मैंने यूट्यूब पे देखी हैं, बहुत बुरा लगा, बहुत ज़्यादा बुरा एकदम से सजेशन में आया है तो बहुत ज़्यादा बुरा लगा। कुछ लोग समझ जाएँगे, कुछ लोग नहीं समझेंगे। तो बस भगवान के आगे किसी का ज़ोर नहीं चलता, पता नहीं क्या भगवान लिख के देता है, किसी को नहीं पता चलता। पर यही है, कहते हैं ये मेरा है, वो मेरा रिश्ता है, ये मेरा भाई, ये मेरा पति, ये मेरा बाप है, ये मेरा, ये चाचा है, वो सब दिखावे के होते भगवान के तरफ़ से आ जाती, सारे रिश्ते नाते टूट जाते हैं। बहुत रात भर मैं यही सारी चीज़ें मेरे दिमाग में घूमती रही, यही सारी चीज़ें घूमती रही। दीदी से बात की, फिर बहन ने बोला सो जा जल्दी से। बहुत टाइम में वो चलता रहा, बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब रहा, अपसेट रहा। जब ऐसी कुछ बातें सुन लो ना तो बहुत दिमाग विचलित होता है बहुत ज़्यादा। चलिए आप लोग समझ गए होंगे, नहीं समझे हैं तो भी पता चल जाएगा कुछ टाइम <laughs> बाद, तो कुछ टाइम क्या कुछ पता चल ही गया होगा सबको। मैं नाम नहीं लेना चाहती, ना वो करना चाहती, बस मन हल्का करा है, नहीं रुका जाता ना। तो देखिए मैंने स्लिप साफ़ कर दी है, खाना बच्चों को टिफ़िन विफिन करके बच्चों को छोड़ के आके। अब यहाँ पे ये देखिए जूता चप्पल कैसे फैले हुए, सुबह के टाइम ऐसा ही फैला हुआ रहता है पूरे। इसको समेट के जू, और इतनी मट्टी आती है जूतों में चिपक के कुछ कहने की नहीं। मैं स्कूटी पे ज़्यादातर जूते ही पहन के जाती हूँ क्योंकि अभी मुझे ठोकर लग गई थी, पीछे से चोट लग गई, सबने बोला, आप लोगों ने बोला जूते पहन के जाया कर, तो इस वजह से तो यहाँ पे जूते पहन के मैं जाती हूँ। ये सारा हटा दूँगी, सेट कर दूँगी, झाड़ू लगा दूँगी। बच्चे चले ही गए, बच्चों को नाश्ता पानी जो भी दूध दूध करके मैंने दे दिया था, ये छोड़ आए थे तो मेरा काम जल्दी से मिट जाता है, ये रह जाता है। और ये सूट एक जैसे हैं, और वैसे भी आप लोगों को पता चल जाए यूट्यूब पे इतनी सारी वीडियो हैं उनकी, बहुत जो भी वो भगवान भगवान थोड़ा सा किसी के भी साथ करे, भगवान थोड़ा सा सोच समझ के करे। बहुत बुरा लगता है, दिल रोता है। बीच बीच में बात कट कर देती, पूरी नहीं कर पाती है मेरी आदत, पर मैं ना डायरेक्ट, मुझे डर लगता है, वो लगता है, तो मैं नहीं इनडायरेक्टली मैं मन का बोझ है वो कम कर लेती हूँ। वैसे अभी मैंने बोला, लोग सबको पता चल जाएगा, पता चल भी गया वो बहुत सारे लोग मेरी बातें भी समझ गए होंगे। पता है बहुत बेचैनी होती है, बहुत अजीब सा लग रहा है। तो बस यहाँ पे देखिए मैंने झाड़ू लगाया और इसी के साथ वीडियो एडिट कर, वो सॉरी एंड करती हूँ। और झाड़ू अच्छा है, ठीक है, कचरा भर लिया और नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी। और आपको पता है तो कमेंट करना।